सावनेर तहसील के खापा थाना अंतर्गत के ग्राम खैरी पंजाब स्थित कनक कॉटन जिनिंग प्रेसिंग में 18 दिसंबर की मध्य रात्रि में दो युवा कामगारों की कपास के ढेर के नीचे दबने से मौत होने का मामला उजागर हुआ है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार 18 दिसंबर की रात राजस्थान निवासी तीन कामगार वीर महाराज देदाराम भील उम्र 21 साल, पुखराज मांगीलाल भील उम्र 20 साल तथा चौथा राम भील कनक जिनिंग प्रेसिंग में कपास की गठाने प्रेसिंग का कार्य कर रहे थे कि अचानक प्रेसिंग मशीन में तकनीकी खराबी आई, जिसकी जानकारी उक्त कामगारों ने प्रबंधन को दी। वहीं प्रबंधन ने तुरंत ही उक्त मशीन को सुधारने हेतु टेक्नीशियन को बुलाया। टेक्नीशियन ने उक्त मशीन सुधारने के लिए करीब तीन से चार घंटे का समय लगने की जानकारी उक्त वर्करों को दी, जिसके चलते मृतक वीर महाराज देदाराम भील तथा भूखराज मांगलाल भील दोनों पास ही लगे कपास के ढेर के पास जाकर सो गए तथा चौथा राम भील वही मशीन के करीब ही लेट गया। रात करीब तीन बजे के लगभग मशीन दुरुस्त होते ही फिर से काम शुरू करने हेतु चौथाराम अपने दोनों साथियों को ढूँढने लगा तथा आसपास खोजबीन तथा पूछताछ से पता न चलने पर काफी देर बाद कपास के बड़े ढेर के पास मृतक का जैकेट दिखाई पड़ते ही उक्त बड़े ढेर से टूटकर बगल में बने करीब 10-20 क्विंटल छोटे कपास के ढेर को हटाते ही दोनों कामगारों के शव दिखाई पड़े, जिससे कपास के ढेर में दम घुटने से दोनों की मौत होने के कयास लगाए जा रहे हैं। घटना की जानकारी स्थानिक पुलिस को तुरंत न देकर दोनों के शव को कनक जिनिंग प्रेसिंग के अन्य कामगार तथा प्रबंधन ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खापा रवाना किया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर ही ज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ के सहयोग से शव विच्छेदन हेतु तहसील मुख्यालय सामने रवाना कर घटना की जानकारी खापा थानेदार मनोज खड़से को दी। घटना की जानकारी प्राप्त होते ही थानेदार मनोज खड़से, एसआई विकास बेलसरे, हवालदार विकास महालकर, सिपाही परवेश शेख आदि घटनास्थल पहुंचकर मुआयना कर आगे की जांच कर रहे हैं। शव विच्छेदन के वक्त मृतकों के परिजनों में कनक जिनिंग प्रेसिंग प्रबंधन के खिलाफ नाराजगी साफ तौर पर दिखाई दे रही थी। काफी मशक्कत तथा थानेदार मनोज खड़से व अन्य उपस्थित समाज सेवियों के काफी समझाने के बाद मृतक दोनों के शव निजी रुग्णवाहिका से राजस्थान उनके मूल गांव रवाना किए। जिनिंग प्रेसिंग में बाहरी प्रांतों से कामगारों को बुलाकर जिनिंग प्रेसिंग प्रबंधन अपना काम निकाल लेते हैं, जिसे किसी बड़े ठेकेदार के माध्यम से चलाया जाता है। ऐसे में अपने परिवार से दूर आए मृतक दोनों कामगारों की कनक जिनिंग प्रेसिंग प्रबंधन के काम चलाऊ कार्यप्रणाली से हुई मौत से उक्त दोनों परिवारों पर दुख का पहाड़ टूटकर आर्थिक संकट से जूझना पड़ेगा। ऐसे में पीड़ितों के परिजनों को उचित मुआवजा मिलेगा या नहीं? क्या ठेकेदार व जिनिंग प्रबंधन आपस में साठ गांठ कर मुआवजे का मामला रफा दफा तो नहीं करेंगे? ऐसी चर्चाओं का बाजार गर्म है। वहीं दोनों मृतक 20 से 21 साल के होने से कनक जिनिंग प्रेसिंग द्वारा दोनों मृतकों के परिजनों को कम से कम 25-25 लाख रुपए मुआवजे के रुपए प्रदान करें, ऐसी जानकारों की मांग है। INBCN news के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेली की रिपोर्ट।